भोपाल से खबर, जहाँ आज Madhypradesh में विभागों का बंटवारा हो सकता है। मंत्रियों को उनके विभाग दिए जा सकते हैं। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कल ही इस बात के संकेत दिए थे। कल शनिवार को जब मुख्यमंत्री ग्वालियर पहुँचे थे तो चर्चा के दौरान उन्होंने रविवार को विभागों का बंटवारा करने की बात कही थी। बता दें आपको कि 2 जुलाई को मंत्रिमंडल में 28 नए मंत्रियों ने शपथ ली थी और तभी से इंतजार किया जा रहा है विभागों के बंटवारे का।
वो मेरा काम है। आज आज ग्वालियर में कह रहा हूँ, कह दूँ? कल कर दूँगा। आज आज ग्वालियर में कह रहा हूँ, कह दूँ? कल कर दूँगा। वो मेरा काम है। आज आज ग्वालियर में कह रहा हूँ, कह दूँ? कल कर दूँगा। आज आज ग्वालियर में कह रहा हूँ, कह दूँ? कल कर दूँगा।
हम रुक करेंगे वासु चौरे, हमारे संवाददाता इस वक्त हमारे साथ जुड़ गए हैं ज्यादा बातचीत के लिए। वासु, 2 जुलाई वो तारीख थी जब नए 28 मंत्रियों ने मंत्रिमंडल में शपथ ली थी और तभी से एक लंबा इंतजार किया जा रहा है कि आखिर विभागों का बंटवारा कब होगा। और आखिरकार अब मुख्यमंत्री ने संकेत तो कुछ ऐसे ही दे दिए हैं कि जिसपे पुष्टि भी हो गई कि आज रविवार को विभागों का बंटवारा हो सकता है।
हाँ बिल्कुल, देखिए जब से Madhypradesh में सत्ता का परिवर्तन हुआ है, शिवराज सरकार दूसरी बार बनी है, तब से ही हर जो चाहे मंत्रिमंडल का विस्तार हो और अब विभागों का बंटवारा हो, एक लंबा समय लग रहा है। चूंकि इसका सबसे बड़ा कारण है कि कांग्रेस से कुछ नेता भाजपा में शामिल हुए हैं, ज्योतिरादित्य सिंधिया का पूरा खेमे का भाजपा में विलय हुआ है। जो करीब नए मंत्री हैं उनमें से 19 मंत्री भाजपा के हैं, 9 मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया खेमे के हैं और 3 मंत्री वो हैं जो कांग्रेस से बीजेपी में शामिल हुए थे। ऐसे में जो सभी के बीच में सामंजस्य बिठाना, समीकरण बिठाना और विभागों का उचित तरीके से बंटवारा करना एकदम अहम हो जाता है, उसको लेकर ये पूरा समय लग रहा है। जो सूत्रों के हवाले से खबर मिल रही थी वो ये थी कि जो विभाग है उनको लेकर जो भाजपा के वरिष्ठ नेता हैं, जो पिछली सरकारों में मंत्री रह चुके हैं और अभी जो नए मंत्री बनाए गए हैं, इस जो मंत्रिमंडल का विस्तार हुआ है इसमें उनके बीच सामंजस्य नहीं बैठ रहा था। ज्योतिरादित्य सिंधिया चाह रहे थे कि जो अहम विभाग हैं वो उनके जो खेमे से मंत्री बनाए गए हैं उनको दिए जाएं। जो कांग्रेस सरकार में इन मंत्रियों के पास विभाग थे, इसके अतिरिक्त कुछ और विभाग ज्योतिरादित्य सिंधिया अपने समर्थकों को दिलाना चाह रहे थे। तो इस पूरी प्रोसेस में जो ये इतना लंबा समय 10 दिन का करीब अब तक लग चुका है और विभागों का बंटवारा नहीं हो पाया। हालांकि कल शिवराज सिंह चौहान ने ग्वालियर में कहा है कि आज वो विभागों का बंटवारा कर देंगे और सबको बेसब्री से इंतजार है कि कब तक विभागों का बंटवारा हो सकता है। वहीं 2 तारीख से लेकर अभी तक लगातार जो भाजपा के बड़े नेता हैं उनमें चर्चाओं का दौर सिलसिला जारी रहा। चाहे दिल्ली में शिवराज सिंह चौहान पहुंचे तो उन्होंने पार्टी अध्यक्ष जेपी नड्डा से मुलाकात की, राजनाथ सिंह से, अमित शाह से, तमाम जो भाजपा के आला नेता हैं, बड़े नेता, उनसे मुलाकात की। और वहीं दूसरी तरफ ज्योतिरादित्य सिंधिया का नरेंद्र तोमर, जेपी नड्डा और जो भाजपा की हाईकमान है उन तमाम नेताओं से लगातार संपर्क का सिलसिला बना रहा। और अब चूंकि जो शिवराज सिंह चौहान का कल बयान सामने आया है कि कल मैं विभागों का बंटवारा कर दूंगा, तो उससे ये नजर आ रहा है कि कहीं ना कहीं सामंजस्य है वो बन गया है। और अब देखने वाली बात यह होगी कि जब विभागों का बंटवारा होता है तो जो गोपाल भार्गव हैं, भूपेंद्र सिंह हैं, विजय शाह हैं, यशोधरा राजे सिंधिया हैं, ये तमाम भाजपा के वो बड़े नेता हैं जिनके पास पिछली शिवराज सरकार में अहम विभाग हुआ करते थे।
हम्म।
ये फ्रंटलाइन लीडर्स थे, बीजेपी के फ्रंटलाइन मंत्री थे और सबसे बड़े विभागों की जिम्मेदारियां इन लोगों के पास थी।
जी।
और अब जो ज्योतिरादित्य सिंधिया के और कांग्रेस के खेमे से जो विधायक मंत्री बनाए गए हैं उन्हें क्या कौन से विभाग मिलते हैं और इन्हें कौन से विभाग मिलते हैं और कित, कितनी वरिष्ठता को ध्यान में रखा जाता है और ज्योतिरादित्य सिंधिया से बीजेपी का समझौता कितना उभर कर सामने आता है, ये तो विभागों का बंटवारा हो जाएगा और सूची आएगी उसके बाद ही पता चल सकेगा।
बिल्कुल। ठीक।
दीपक।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद आपका बातचीत के लिए।